एक मूवी देखी मैंने Amazon Prime वीडियो पर पिपपा नाम से जो 1971 में हुए वार पर बेस्ट है याने रियल लाइफ स्टोरी है तो कैसी है ये मूवी आईए बात करते हैं वेल हलो मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी वैसे आज तक बहुत सी रियल लाइफ वार बेस्ट मूवी आई है जिसमें अगर हम रिसेंटली रिलीज उरी या शेरशा की बात करें तो उन फिल्म्स में देशभक्ती वाले इमोशन्स, प्रॉपर स्टोरी लाइन और फोकस रहता है दुश्मन को स्ट्राटेजी थू कैसे हराया जाए यहाँ पर भी वो सब है लेकिन यहाँ पहली बार फोकस वार में यूज किये गए इक्विप्मेंट पे हुआ है जो बेसिकली एक वार टैंक है जिनको उन्होंने नाम दिया था पिप्पा पिप्पा याने हमारे घर में जो टिन के घी या तेल वाले डब्बे होते न वो पिप्पा और इन वार टैंक्स की खासियत यह थी कि यह पानी में भी तैर सकते थे जैसे यह टीन के खाली बैक्ग्राउंड भी ओरिजिनल सो लड़ाई वाले सीन्स देखते वक्त आपको रियल लाइफ वार वाली फील आने लगती है कही पर भी कुछ भी नकली नहीं सब कुछ रियल बट जहां तक बात स्टोरी लाइन और एक्टिंग की करे तो एक्टिंग वाइस तो फिर भी ठ जो कारेक्टर इशान ने प्ले किया है उस कारेक्टर के लिए पिपपा उसकी जान क्यू है ये जरा भी बताया नहीं गया बस हमको अज्यूम कर लेना है के हाँ पिपपा है और इशान याने के बल्ली की जान उसमें बसती है उपर से जितने भी आर्मी ओफिसर्स दिखाए इशान खटर उन सब में बस एक बच्चे की तरह दिख रहे थे No doubt acting बढ़िया थी उनकी पर personality wise I think उनका character किसी और actor ने play करना चाहिए था But anyways, film का second half अच्छा खासा gripping है क्योंकि वहाँ war पर जादा focus होता है But I don't know why मैं इस film के साथ emotionally connect नहीं हो पाया देशभक्ती वाला emotion और शायद makers को भी ये बात ध्यान में आ चुकी थी के अपनी film को लोग theater में जाकर देखने नहीं वाले इसलिए उन्होंने इसे prime video पर directly stream कर दिया क्योंकि जादातर लोग आजकल theater में तब ही जाते है जब वो film कोई mass masala action movie हो या उस movie में कोई बहुत बड़ा pan India superstar हो या at least 12th fail या कांतरा movie की तरह content में दम हो जिसकी वज़े से mouth publicity के दम पर audience theater तक खीचा चला जाए इस film के मामले में ऐसी feelings जरा भी नहीं आती film कही ना कही flat हो जाती है और बस एक normal movie की तरह ही इसे हम देखने लगते है film में sibling की chemistry, लड़ाई जगड़े और emotions अच्छे है AR Rahman साहब का music है but again पता नहीं क्यों emotionally वो hit नहीं कर पाता बाकी overall देखा जाये तो मेरे लिए ये एक average movie बन कर ही सामने आती है इसलिए 2.5 stars मिलते हैं अगले वीडियो में Bye